hlo friends, आप सभी का मेरे channel education at home by Barkha में स्वागत है। आज मैं फिर से आपके लिए वही वीडियो लेके आई हूँ कि हिंदी शब्दों की हम इंग्लिश कैसे बनाएंगे। अभी तक मैंने आपको दो अपनी वीडियो बता दी है, उनके दो पार्ट हो चुके हैं, एक बेसिक से, दूसरा आगे की जो ई की और ऊ की जो मात्राएं थी उनसे हम अपने वर्ड बना चुके हैं। अब हम आगे जो है अपनी इस वीडियो में ए की, आई की, ओ की, औ की, अंग की, छोटे जो बीच के जो वर्ड होते हैं, जो आधे आधे वर्ड्स आते हैं, इसे मैंने अपनी इस वीडियो को कंप्लीट करने की कोशिश की है। इसको जो ये हमारा टॉपिक है, इसको मैं चाहती हूँ कि आज ये अपना इसमें कंप्लीट हो जाए। अगर आपको फिर भी कुछ नहीं डाउट होता है या रह जाता है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे है केशव। हम सबसे पहले मैंने आपको अपना बेसिक बताया था कि हम क्या करेंगे, लेकिन अगर आपको वो याद नहीं है या आपने मेरी पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ पहले वाली वीडियो जाके देखिए। फिर भी मैं आपको एक बार बता देती हूँ। देखिए हमें क्या करना है, अपनी सबसे पहले ये वाली टेबल बनानी है। देखिए ये वाली टेबल है हमारी, हमें इस टेबल को बनाना ही नहीं है, हमें इस टेबल को अच्छे से याद भी करना है। ये हमारे स्वर हैं, ये हिंदी में इनकी मात्राएं हैं, ऐसे ही हमें इंग्लिश में इनको कैसे लिखेंगे ये वाला लिखा हुआ है इसके अंदर। ये व्यंजन्स हैं हमारे, देखिए सारे व्यंजन्स हैं, इन व्यंजन्स को ये इंग्लिश में कैसे लिखेंगे ये सब कुछ है। आपको I hope याद हो गया होगा, अगर नहीं है तो आप प्लीज़ इनको पहले याद कीजिएगा, तभी आप हिंदी से इंग्लिश बना पाएंगे। तो चलिए हम बता देखते हैं कि कैसे बनेंगे। देखिए सबसे पहला हमारा है केशव। मैं आपको दो करके बताऊंगी, एक दो अगर जो थोड़े वो लगेंगे, थोड़े डिफ़िकल्ट लगेंगे वो फिर मैं आपको समझाती जाऊंगी, और थोड़े वैसे होंगे तो हम जल्दी जल्दी अपने आप वैसे ही करते जाएंगे। देखिए सबसे पहले है केशव। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, केशव का मैंने आपको कई बार बताया है, पहले भी बताया है कि के-, सबसे पहले जो भी वर्ड दिया हो उसका वर्ण विच्छेद करेंगे। आप वैसे यहाँ पे हम नहीं करेंगे, केवल इसको देख के ही कर, आपको अगर मात्राएं और वर्ड्स याद हो गए हैं, व्यंजन याद हो गए कि किसको क्या बोलते हैं, तो आप आसानी से जल्दी जल्दी करते जाएंगे। देखिए क्या है इसमें, प्लस ए की मात्रा है, प्लस श है, प्लस इसके साथ ए जुड़ा हुआ है, मैंने बताया था आपको ए जुड़ा हुआ होता है, प्लस व है। देखिए ये है हमारा इसका वर्ण विच्छेद। तो क्या को बोलते हैं के, ए की मात्रा का होता है ई, श का होता है एस एच, ए का होता है ए, प्लस व का होता है वी। तो हमारी क्या स्पेलिंग बनी है, के E S H A V, Keshav. ठीक है, I hope आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो चलिए हम यहाँ पे अपनी स्पेलिंग्स लिखते हैं केशव की, के ई के शव, एस एच ए वी, केशव।
देखिए, ये हमारी केशव की स्पेलिंग हमने लिख दी है। आगे है मेवात। तो देखिए, मे एम का होता है, मैं का होता है मे, ए की मात्रा का ई, व का वी, ए, टी। देखिए, स्पेलिंग बन गई है। आगे देखिए, कैलाश। मैं आपको हर किसी का वर्ण विच्छेद नहीं करके बताऊंगी यहाँ पे, आप खुद करने की कोशिश कीजिए। अगर किसी भी तरह का कोई भी डाउट लगता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं आपको वो अच्छे से उसका फिर मैं वहाँ पे बता दूंगी। देखिए, कैलाश है, कैलाश का क्या है, के है, आई की मात्रा है। देखिए, आई की मात्रा का होता है, आपको ये टेबल अच्छे से लर्न करनी पड़ेगी। अगर आप याद नहीं कर सकते हैं तो इसको थोड़ा सा आप इसको पहले लिख लीजिए, फिर इसमें से वर्ड बनाइए ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए, तो आप उससे अच्छे से बना पाएंगे। देखिए, ए की मात्रा का होता है ए आई, तो हम यहाँ पे लिखेंगे ए आई, के ए आई के ला, एल का होता है ला, ला है, आ की मात्रा है, श का एस एच, कैलाश। आगे देखिए रेवाड़ी, आर ई वी का वी, व का वी होता है। अब कई लोग हैं इसको व का डब्ल्यू भी बना देते हैं। अब ये आपके ऊपर है, कई जगह में मिलता है तो वो कोई दिक्कत नहीं है, इसको आप कैसे भी कर सकते हैं। रे वा डी डी। अब देखिए बड़ी ई की मात्रा है, बड़ी ई का होता है डबल ई, बट कई लोग क्या करते हैं इसकी ये वाली इंग्लिश बना देते हैं, रे वा डी आई भी बना देते हैं। आप यहाँ पे कुछ भी कर सकते हैं, बट होगा जो करेक्ट होता है बारह खड़ी के हिसाब से वो डबल ई ही आएगा। ठीक है, आगे देखिए नैनीताल, देखिए एन है, न का एन, आई की मात्रा है तो ए I, N है तो एन, बड़ी ई की मात्रा है तो बड़ी ई, डबल ई आ गया, टी है तो टे, ता है तो ए, एल है तो एल। देखिए नैनीताल। अब यहाँ पे भी कई लोग डबल ई की जगह आई बना देते हैं, वो उनके ऊपर डिपेंड करता है, वो कैसे भी बना सकते हैं, बट जो मेन है, जो बारह खड़ी के अकॉर्डिंग है, वो यही स्पेलिंग बनेगी नैनीताल। ठीक है, I hope आपको समझ में आ रही होगी। अगर आपको किसी भी तरह का कोई भी डाउट है तो मुझे प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। आगे देखिए Tenali Ram, T E N A, तेना एल ली, बड़ी ली है, Tenali Ram, R A M, Ram. देखिए आप इन्हें बोलना भी सीख जाएंगे इंग्लिश में। कैसे, अगर आपको ये इंग्लिश दी गई है तो आप कैसे स्पेलिंग बनाएंगे, आपको पता है टै का होता है, यहाँ पे टै का ती, ते ना ली रा मैं, तेनाली राम। इससे क्या होगा कि हमें जब इंग्लिश में हम प्रोनाउंसिएशन करेंगे तो इससे बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी, इंग्लिश को बोलना भी आसान हो जाएगा। और अब मैं आपको गारंटी के साथ ये कहती हूँ कि अगर आपने ऐसे हिंदी से इंग्लिश बनानी सीख ली है तो आप बहुत ही अच्छे तरीके से इंग्लिश में प्रोनाउंसिएशन भी करना सीख जाएंगे और हिंदी से इंग्लिश भी बनाना सीख जाएंगे। आगे देखिए गोयल, तो जी है, ओ का होता है ओ, वाई का हो, वाई का होता है वाई, ए एल गो यल ठीक है, आगे देखिए मोना एम ओ का ओ एन ए मोना। देखिए पौ औ की मात्रा का आ गया है तो पी, देखिए औ की मात्रा है, ये सारी मात्राएँ आपको याद करनी है और औ की मात्रा का देखिए यहाँ पे है ए यू तो हम यहाँ पे लगाएँगे ए यू पौ रा आर ए निक एन छोटी है तो आई और के, देखिए पौराणिक। आगे देखिए सौरभ तो S A U S A U र है तो आर ए भ है तो बी एच सौरभ। देखिए कितनी आसान है, कितनी इजी है। केवल आप, हमें केवल दो सेकंड्स ही बन रही है केवल इनको स्पेलिंग्स बनाने में तो। वैसे हम चाहे बीच में बोल रहे हैं तो उसका टाइम हो रहा है, बट इनको स्पेलिंग्स को अगर आपको एक बार आ गई तो आप बहुत अच्छा आसानी से बना पाएँगे। देखिए स है, ऊपर बिंदु है, सन तो एस स का हो गया एस, बिंदु का हो गया ए एन, अन की मात्रा जो होती है ना, अंग अंगूर वाला अंग, तो उसका होता है ए एन, जे, जय का जे, ए ना का एन ए, संजय ना, संजना। आगे देखिए कंचन का के, अन की बिंदु का ए एन, चय का सी एच, कंचन ए एन। ये देखिए कितनी आसान है ना इंग्लिश बनाना, बहुत ही इजी है, बहुत आसान है। आगे देखिए पोंगल है तो पोंगल का होगा पी। मैं आपको एक बता देती हूँ, देखिए करके एक पोंगल का कि कैसे आप इसको वर्ण विच्छेद करके इसकी स्पेलिंग कैसे बनाएँगे। देखिए ये है हमारा पोंगल, पोंगल देखिए पी है इसमें, सॉरी प है प्लस ओ की मात्रा है। अब ये देखिए इसके साथ में अंग की बिंदु भी है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ग है, देखिए ग प्लस ए प्लस ल, देखिए अब बनाते हैं हम इसको पोंगल की पी ओ ए एन। देखिए ओ भी आ गया, ए भी आएगा, ए एन अंक की बिंदु है तो पी ओ ए एन जी, ग का जी ए एल, पोंगल, ठीक है। I hope आपको समझ में आया होगा, नहीं तो आप ऐसे भी बना सकते हैं पी ओ एन पोन गल जी ए एल, बट यहाँ पे सही जो होती है वो होती है P O A N G A L Pongal, ठीक है। देखिए आप कैसे भी बना सकते हैं इसकी spelling, P O A N G A L Pongal. प्यारा, देखिए आधा पै है, मैंने आपको बताया था कि हम आधे वाले वर्ड हैं जो वो भी ले रहे हैं, तो पै है, आधा पै है, पै के साथ में ए नहीं जुड़ा हुआ आता है तो पै का खाली पी आएगा, ए इसके साथ नहीं आएगा। तो पै वाई का होता है ए आ रा, देखिए प्यारा। बच्चा बी ए आधा च है तो सी एच, इसके साथ में ए नहीं लगेगा क्योंकि यहाँ पे आधा है तो सी एच, च का, फिर वही सी एच, आ का ए, बच्चा। देखिए कितना आसान है ना इंग्लिश बनाना, बहुत आसान है, आप जल्दी जल्दी बना पाएँगे। देखिए छप्पन का छः का होता है सी डबल एच, छः का होता है हमारा सी डबल एच, छः इसके साथ में ए लगा हुआ है, प है तो आधा प है, पी, फिर पी है तो पी ए एन, छप्पन। देखिए इतनी आसान है इंग्लिश बनाना। सोहना एस ओ सो है ना, ठीक है। आप इनको बोलते जाइए और लिखते जाइए। सांत्वना देखिए सा एस ए एन सान, आधा तय है तो तय टी, व है तो वी ए, ना है तो एन ए, सांत्वना। आगे देखिए पौधा है तो P O A U, sorry औ की मात्रा का होता है ए यू पौ धा, धा का होता है डी एच ए पौधा। झंडा का देखिए जे एच ए एन, बिंदु का ए एन, डा का डी ए। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा कि मैंने इनको कितनी आसानी से कितनी अच्छे से कर लिया है। मैं आपको फिर एक बार कहूँगी कि आप ये अच्छे से ये टेबल बनाइए और इसको अच्छे से याद कीजिए कि कौन से व्यंजन को कौन सी मात्रा को कहाँ पे और उसकी इंग्लिश क्या होती है। अगर आपको एक बार अच्छे से ये समझ में आ गई है तो आप अच्छे से इसकी आसानी से इंग्लिश बना पाएंगे। हम आगे जो अपनी वीडियो बनाएंगे उसमें हम वाक्य लेंगे कि हिंदी के जो वाक्य होते हैं बड़े बड़े, उनको आप जल्दी से इंग्लिश कैसे बना पाएंगे, ठीक है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.